नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर आपके साथ एक और नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। आज का जो विषय है वो है जिस प्लॉट के ईस्ट में गली लगती है और साउथ में गली लगती है, यानी कॉर्नर का प्लॉट बनता है, ऐसे प्लॉट को साउथ ईस्ट कॉर्नर का प्लॉट कहा जाता है। ऐसे प्लॉट को बनाते समय किन किन विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए, मैं इसके बारे में जानकारी देना चाहूँगा। प्लॉट की जो चौड़ाई बनती है वो साउथ से नॉर्थ की ओर चौड़ाई बनती है और ईस्ट से वेस्ट की ओर लंबाई बनती है। ऐसे में जो प्लॉट का फ्रंट बनता है वो ईस्ट में यानी पूर्व दिशा में बनता है। ऐसे प्लॉट में आपको बिल्डिंग कहाँ बनानी चाहिए, vastu के अनुसार आपको जो बिल्डिंग बनानी चाहिए, यदि आपके प्लॉट का साइज बड़ा है तो मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि आपके प्लॉट के वेस्ट ईस्ट में भी और वेस्ट में भी ओपन एरिया होना चाहिए। ईस्ट में यानी पूर्व दिशा में ओपन एरिया ज़्यादा होना चाहिए और वेस्ट में यानी पश्चिम दिशा में ओपन एरिया कम होना चाहिए। आपके प्लॉट का साइज़ बड़ा है तो मैं आपको एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, आप अपने प्लॉट के नॉर्थ के भाग में कम से कम सात फीट से नौ फीट के करीब ओपन एरिया जरूर छोड़ें। ऐसा करने से आपके प्लॉट के अंदर जो बिल्डिंग बनेगी वो बिल्डिंग कंप्लीट आपकी साउथ वॉल के साथ बन जाती है। इसमें आपको एक बात और ध्यान रखनी है, यदि आपका प्लॉट छोटा है तो आप फ्रंट में यानी पूर्व के भाग में ज़्यादा ओपन रखें और बैक साइड में यानी पश्चिम दिशा में ओपन एरिया कम रखें। और साथ में ध्यान रखना है जो आपकी दक्षिण की दीवार है, सबसे पहले तो आपको दक्षिण की दीवार पर कोई भी गेट, कोई भी दरवाज़ा नहीं लगाना है। इसी के साथ दक्षिण दिशा में जो विंडो लगाए, विंडो का जो साइज़ है ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। और दक्षिण के साथ जितने भी रूम बनते हैं उसमें ध्यान रखना है हर रूम के साउथ वेस्ट के भाग में कोई भी खिड़की आपने नहीं बनानी है। पूर्व के भाग में जितनी ज़्यादा खिड़कियां हो सकती है, जितने ज़्यादा दरवाजे हो सकते हैं उतने आप रख सकते हैं। ऐसे ही पश्चिम दिशा में भी आप जितने दरवाजे और खिड़कियां रखेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। इसमें भी ध्यान रखना है जो साउथ वेस्ट का कॉर्नर बनता है उसमें लगभग छः से सात फीट का एरिया आपने बिल्कुल सॉलिड रखना है, यानी पश्चिम की दीवार पर आपने साउथ वेस्ट कोने में कोई भी खिड़की, कोई भी दरवाज़ा नहीं रखना है। आप अपने यहाँ नॉर्थ के भाग में ओपन एरिया रखते हैं, आपके यहाँ स्पेस ज़्यादा है तो मैं आपको कहूँगा कि जो नॉर्थ का भाग है, नॉर्थ की जो दीवार बनती है नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर तक, इसमें जितनी ज़्यादा खिड़कियाँ और दरवाजे रखेंगे आपके यहाँ हमेशा ही धन दौलत आने के साधन बने रहेंगे।
इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, आपको building बनाते समय ध्यान रखना है, आपके यहाँ जो फर्श की ढलान है वो सारी की सारी साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर आनी चाहिए। ऐसे ही जो आपकी छत बनती है, छत के ऊपर जो ढलान होती है वो भी आपकी साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर ही आनी चाहिए। और यहाँ से आप सारा पानी बाहर निकालें। आपके यहाँ जो ओपन एरिया है, ओपन एरिया में जो फर्श की ढाल करनी है वो आपने वेस्ट के भाग में साउथ वेस्ट से नॉर्थ वेस्ट की ओर और नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर, ऐसे ही आपने साउथ ईस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर फर्श की ढाल लेकर आनी है। और ध्यान रखना है जो आपका वेस्ट का भाग है उसका फर्श का लेवल आपने ऊंचा करवाना है। अब मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आपका प्लॉट छोटा है तो उसमें आपने ईस्ट के भाग में और वेस्ट के भाग में ओपन एरिया ज़रूर रखना है। आप ऐसे प्लॉट में अपनी building बनाना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से सुने, समझे और विचार करें। आपको लगता है कि bansal जी की बातें सही है तो vastu के अनुसार जो बातें मैंने आपको बताई है इस प्रकार अपनी building बनाएंगे तो आपकी building अच्छी बन जाएगी, vastu के अनुरूप बन जाएगी। अंदर का जो स्ट्रक्चर है उस पर भी आपने ध्यान रखना है कि vastu के अनुसार अंदर का स्ट्रक्चर भी सही होना बहुत ज़रूरी है। जो बातें मैंने आपको बताई है वो बातें मैंने आपको प्लॉट के बारे में और building किस एरिया में बनानी है और कौन सा हिस्सा ऊंचा रखना है, कौन सा हिस्सा आपने नीचा रखना है, कौन सा हिस्सा खुला रखना है, कौन सा हिस्सा कवर्ड करना है, मैंने इसके बारे में जानकारी दी है। आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप मेरे से संपर्क भी कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप मेरी इस वीडियो को अपने सर्कल में शेयर भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं हमेशा ही vastushastra के साथ साथ अपने अनुभव की भी जानकारी आपके साथ शेयर करता हूँ। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि मेरी आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।